तो हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम करेंगे क्लास इलेवेंथ के पोल साइंस के चैप्टर एट, जिसका नाम क्या आपका स्थानीय शासन। देखो पार्ट वन हमने पहले ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अब करना है हमें इसका पार्ट टू, जिसमें हमें करना है तिहत्तरवा और चौहत्तरवा संशोधन। ठीक, तो जरा हम स्टार्ट करते हैं कि हमारा पहला टॉपिक आपका आता है तिहत्तरवा संशोधन। देखो संशोधन जो आपका वर्ड है इसका मीनिंग क्या है, तो मैं इजीली बोलूँ किसी विधेयक या किसी अनुच्छेद में जो हम परिवर्तन करते हैं तो उस परिवर्तन या उस सुधार को हम क्या बोलते हैं, संशोधन कहते हैं। ठीक, मतलब संविधान है, संविधान में एक अनुच्छेद दे रखा है और अगर हमें उस अनुच्छेद में चेंजेस करना है, सुधार करना है, तो उस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, संशोधन कहते हैं। अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे, जिसका नाम क्या आपका तिहत्तरवा संशोधन। देखो पहला क्वेश्चन ही आपका आ जाएगा कि तिहत्तरवा संशोधन कब हुआ, तो कब हुआ था आपका उन्नीस सौ बानवे में, 1992 के अंदर इसका वो हुआ था आपका। ठीक, परंतु इसको लागू करने के लिए करीबन एक साल का वक्त लग गया था। ठीक, और इसको लागू 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरालीस में लागू किया गया था। अब देखो लागू किया गया तो लागू करने के बाद ही पंचायती राज व्यवस्था अधिनियम का निर्माण हो गया। ठीक, और भारत सरकार ने इसी को यादगार बनाने के लिए 24 अप्रैल सन 2011 से, ठीक, पंचायती राज व्यवस्था दिवस के रूप में इसको सेलिब्रेट करने लग गए। अब देखो कानून बन गया तो कानून की कुछ तो विशेषताएं होंगी, तो जरा करते इस कानून के बारे में जानने में कि इस अधिनियम के तहत क्या-क्या हुआ। पहले बात, इस अधिनियम के बनते ना हमारे संविधान में कुछ बदलाव हो गए। जैसे अगर मैं आपको बात करूं कि इसका पहला बदलाव आपका होता है कि संविधान में एक नया भाग जुड़ गया, भाग नवा, एक नई अनुसूची ऐड हो गई। कौन सी आपकी होती है, ग्यारहवीं अनुसूची। और आपका आता है कि इससे पंचायती राज व्यवस्था को एक क्या होता है ना, संवैधानिक दर्जा मिल गया, मतलब इस पे अभी आप वोट हो सकते हैं। ठीक, अब हम करते हैं इसके बाद कि इसके और फायदे क्या हुए। तो देखो इससे क्या आपका पंचायतों का गठन हुआ। देखो इसका इजीली आपको बता दूं कि पंचायतों के गठन, अब देखो ये बताओ कि देश का कोई भी पद हो, कोई भी संगठन हो, ठीक, सरकारी, तो उसे पावर्स कौन देता है, संविधान देगा आपका। ठीक, तो यार ऐसे ही भाई पंचायती राज व्यवस्था के लिए ना अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ख त्रिस्तरीय पंचायती राज का आप क्या होता है प्रावधान किया गया है। प्रत्येक राज्य में ग्राम स्तर, मध्यवर्ती स्तर और जिला स्तर पर पंचायती राज संस्थाओं का गठन किया जाएगा। ठीक, परंतु एक कंडीशन भी लगा दी है, मतलब इन्होंने ये तो बोल दिया कि अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ये कहता है कि अभी हर गांव में, मतलब हर क्या बोलते हैं राज्य में अपनी एक स्थानीय सरकार रहेगी और उसमें त्रिस्तरीय क्या होता है आपका संरचना रहेगा। ठीक, परंतु अगर किसी राज्य की पॉपुलेशन 20 लाख से कम होती है, ठीक, तो वहाँ पर कंपलसरी नहीं है, मतलब उतना ज़रूरी नहीं होगा कि आप वहाँ पर मध्यवर्ती, मध्यवर्ती स्तर पर क्या होता है आप शासन, शासन का निर्माण कर सके। ठीक, अब जरा करते इस अधिनियम के तहत क्या-क्या हुआ। देखो कोई बड़ा टॉपिक नहीं है, अब देखो इसको चार टिप्स में याद करो। अधिनियम के तहत क्या हुआ, संविधान में नया भाग ऐड हो गया, भाग नवा, ठीक। पहला, एक नई अनुसूची ऐड हो गई, ग्यारहवीं अनुसूची, ठीक। इसके अंदर उनतीस विषयों को ऐड कर लिया गया, ठीक। फिर इसके लिए जो आपको प्रावधान है अनुच्छेद दो तिरालीस से लेके दो तिरालीस ओ में भी इसके बारे में पूरा पढ़ने को आपको मिल जाएगा। अब हम करते हैं अपने टॉपिक की तरफ, ठीक। टॉपिक क्या था आपका कि तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम, मतलब मतलब इसमें क्या क्या चीज़ें हुई। तो पहला आपका आता है इससे त्रिस्तरीय ढांचे का निर्माण होता है। अब पहले ये बताओ कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद इनको ये पावर देता है, तो दो सौ तिरालीस का, ठीक। अब मेन आपका आता है इसके तहत क्या था आपका कि हर राज्य में ये तीनों स्तर की सरकार बनेगी, ठीक। तो जरा समझते हैं। देखो डिस्प्ले पे मैंने आपको एक क्या बोलते हैं फोटो अपलोड कर दिया, ठीक, जिससे हमको समझाने में आसानी रहेगी। अब इसमें तीनों स्तर कौन से होते हैं आपका, पहला आपका जिला परिषद, फिर ब्लॉक, फिर आपका आता है ग्राम पंचायत, ठीक। जरा समझते हैं। पहली बात आपको बता दूं कि ग्राम पंचायत सबसे बड़ा अधिकार क्षेत्र होता है, इसके दायरे में पूरा ग्रामीण क्षेत्र आपका आ जाता है। फिर आपका आता है ब्लॉक समिति। देखो ये बहुत छोटा क्षेत्र होता है, और मान लो कि यदि किसी प्रदेश में तालुका है ही नहीं तो वहाँ कौन रहेगा, तो वहाँ कौन रहेगा आपका जिला परिषद। अब क्यों नहीं रहेगी, तो देखो आर्टिकल दो सौ तिरालीस जो आपको बी है, यहाँ ये इसमें एक प्रावधान है कि यदि किसी राज्य में जो पॉपुलेशन है वो 20 लाख से कम है तो वहाँ पर इनकी कोई आवश्यकता नहीं होती, तो वहाँ कौन रहेगा, वहाँ रहेगा जिला परिषद। फिर आपका आता है ग्राम पंचायत। तो वो एक या एक से अधिक स्तर की सरकारें होती हैं, मतलब सॉरी एक या एक से अधिक गांव आपके होते हैं, ठीक। अब मेन आपका आता टॉपिक कि जैसे तिहत्तर संशोधन हुआ तो उसमें ये प्रावधान ले आया गया कि हाँ भी हर ग्रामीण क्षेत्र में मतलब तीनों स्तर की सरकार रहेंगी, उसमें जो आपके लोग होंगे या जो आपको जो भी आपको प्रतिनिधि खड़ा होगा वो बाय वोट खड़ा होगा, मतलब लोग उसे वोट करेंगे, ठीक, और हर स्तर पर सरकार बनेगी। दूसरा आपका आता है चुनाव। देखो पहला आपका आता है, इसमें पहला प्रावधान है आपका कि जनता डायरेक्ट वोट करेगी, ठीक। दूसरा, यदि किसी कारण से सरकार भंग हो जाए तो पाँच साल के अंदर, सॉरी यदि किसी कारण से सरकार भंग हो जाती है तो छः महीने के अंदर क्या होता है, दोबारा चुनाव होंगे, ठीक। और इनका कार्यकाल फिक्स कर दिया गया कितना, पाँच वर्ष का। और देखो इसमें मैंने आपको एक आईएमपी नोट लगा रखा है कि इस संशोधन से पहले है ना अप्रत्यक्ष चुनाव होते थे और सरकार भंग होने के बाद भी दोबारा चुनाव का कोई प्रावधान नहीं था। अब इसमें आपका आता आरक्षण के बारे में। देखो आरक्षण इसका तीसरा टॉपिक आपका आता है, जिसमें पहला प्रावधान था आपका कि एक तिहाई महिलाओं को आरक्षित किया गया, मतलब जितनी भी सीट होगी एज्यूम कर लो हज़ार सीट है तो उसमें तीन सौ साढ़े तीन सौ सीट किसके आपके आरक्षित होंगी, फीमेल्स की होंगी। दूसरा एस सी एस टी को भी आरक्षण किया गया, ठीक, इन दोनों को भी आरक्षित किया गया। तीसरा, जहाँ जहाँ हमें जरूरत लगती है कि अभी ओबीसी को आरक्षण देना चाहिए, हमने ओबीसी को भी आरक्षण का प्रावधान दे दिया। और जो आरक्षण का जो आपका है ना, ये ये नहीं है केवल छोटे मोटे लेवल तक है, ये ग्राम पंचायत या जिला पंचायत को जो सबसे बड़ा पद होता है ना अध्यक्ष पद, उस पद तक भी आरक्षण जाता है। ठीक, अब हम करते हैं अपना लास्ट टॉपिक, जिसका नाम क्या आपका चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम। देखो पहली बात ये कब लागू हुआ, तो लागू कब आपका होता है? उन्नीस सौ बानवे में। कब आपका होता है? उन्नीस सौ बानवे में। पर किसके टाइम पीरियड पे? तो पीवी नरसिम्हा राव उस वक्त हमारे देश के प्रधानमंत्री थे। ठीक, इससे अभी लागू कब आपका होता है? तो इसको भी एक साल लग गए थे, तो एक जून उन्नीस सौ तिरानवे में भी लागू आपका होता है, लागू होता है आपका। ठीक, इससे हमारे संविधान में भाग नौ ए जोड़ा गया। ठीक, बारहवीं अनुसूची जुड़ गई। इसके अंदर नगर पालिकाओं के 18 कार्यात्मक मद शामिल है इसके अंदर। और हमारे संविधान में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस पी से लेकर अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड तक सारे प्रावधान शामिल आपके होते हैं। अब जरा समझते हैं कि इसके बाद इसमें चेंजेस क्या है। जैसे ही आपको ये चौहत्तरवां अधिनियम पास हुआ तो हमारे जो आपको होता है नगर पालिका में क्या क्या चेंजेस आपका आता है। तो पहले आपको बता दें कि पहला इसका मतलब आपका आता है कि देखो चौहत्तरवें संशोधन का संबंध, चौहत्तरवें संशोधन का संबंध शहरी स्थानीय शासन से अर्थात नगर पालिका से, मतलब इसका जो भी आपका मेन आपका रिलेशन है किससे आपका शहरों की नगर पालिकाओं से है। ठीक, चौहत्तरवां संशोधन अधिनियम में प्रमुख शहरों जैसे दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई, मद्रास और अन्य शहर जहां नगर पालिका या नगर निगम का प्रावधान है, ये उन उन सभी राज्यों के लिए या उन सभी ज़्यादा क्षेत्रों के लिए किया गया है। ठीक, अब प्रत्येक नगर निगम के लिए सभी वयस्क मतदाताओं द्वारा चुनी गई एक सामान्य परिषद होती है। इससे सॉरी इन चुने हुए सदस्य को हम पार्षद या काउंसलर भी कहते हैं, काउंसलर बोलते हैं हम। ठीक, जरा ध्यान देना कि हमारे है ना, हमारे शहरों में निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, मतलब हम अपने एरिया वाइज हम बांट देते हैं और वहाँ पर हम वोट देते हैं। तो हम किसको वोट देते हैं? जो चुनते हैं तो हम क्या पार्षद बोलते हैं, काउंसलर काउंसलर बोलते हैं। अब जरा आते हैं इसके आगे कि इसके आगे क्या आपका आता है कि पूरे नगर निगम के चुने हुए सदस्य अपने एक नगर निगम का अध्यक्ष चुनते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, महापौर या मेयर, मेयर बोलते हैं। इट मीन्स यहाँ पर नगर निगम के मेंबर अपने लिए एक अपना हेड चुनते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, महापौर या मेयर बोलते हैं। ये प्रावधान भी आपके कहाँ से आया आपका, चौहत्तरवें अधिनियम के बाद आपका आया। अब यहाँ पे आपका चुनाव का टाइम पीरियड फिक्स आपका हो गया, पाँच साल का हो गया आपका। और यदि किसी कारण से सरकार भंग होती है तो छः महीने में दोबारा चुनाव होने का प्रावधान किया गया है। ठीक,
अब हम करते हैं विषयों का स्थानांतरण। तुम्हें पता ही है आपको कि जैसे ही आप, पहली बात ये कि स्थानीय शासन का जो मुद्दा था वो पहले राज्य सरकार के हाथ में था। मतलब स्थानीय शासन के मतलब के मामले में जो भी कानून आपके बनते थे वो राज्य सरकार द्वारा बनाए जाते थे, परंतु तिहत्तरवें एवं चौहत्तरवें संशोधन के बाद ऐसा नहीं रहा, इनके अपने पर्टिकुलर विषय हो गए। जरा समझते हैं, ऐसे उनतीस विषय जो पहले राज्य सूची में थे अब पहचान कर संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में दर्ज कर लिए गए हैं। इन विषयों को पंचायती राज संस्थाओं को देने चाहिए या हस्तांतरित किया गया, मतलब राज्य से लेकर क्या बोलते हैं आपको स्थानीय शासन को दिया गया है। अधिकांश मामलों में इन विषयों का संबंध स्थानीय स्तर पर होने वाले विकास और कल्याण के कामकाज से, मतलब जो भी टॉपिक आपके राज्य सरकार से लेकर इनमें दिए गए हैं स्थानीय शासन में, तो वो सभी आपके जो टॉपिक आपके होते हैं वो जल कल, जन कल्याण और स्थाप स्थानीय स्तर पर जो विकास है उससे रिलेटेड आपके होते हैं। पर एक और चीज़, इन कार्यों का वास्तविक हस्तांतरण प्रदेश के कानून पर निर्भर है। इट मीन्स कि अब ये देखो आपको पता है कि प्रावधान तो है कि भाई राज्य से उनतीस मामले दिए, बट इस पे भी ये राज्य सरकार पे डिपेंड है। राज्य सरकार चाहे फैसला मतलब वो देना चाहे तो वो देगी, मतलब मैं बोलूँ कि उनतीस उनतीस मामले हैं और उनकी मर्जी कि वो कौन कौन से मामले आपको दे रही है और कौन कौन से मामले आपको नहीं दे रही। अब जरा करते हैं कि ग्यारहवीं अनुसूची में कौन कौन से मामले आपके ऐड हुए हैं। देखो पहला आपका था कृषि, ठीक, खेती बाड़ी। दूसरा भूमि विकास के, मतलब भूमि से रिलेटेड सारे मामले, जैसे भूमि भूमि विकास हो गया, भूमि सुधार कार्यान्वयन हो गया आपका, चकबंदी आपकी होगी, भूमि संरक्षण आपका हो गया, ये क्या आपका, सिंचाई आपका हो गया, पशुपालन हो गया, कुक्कुट पालन हो गया, इसे बोलते हैं वो क्या बोलते हैं मुर्गी पालन को, मत्स्य पालन हो गया आपका, ठीक, सामाजिक सामाजिक वानिकी और फॉर्म वानिकी, ठीक, लघु वन उपज, फिर आपका आता है लघु उद्योग, खादी ग्राम उद्योग जो छोटे मोटे आपके उद्योग होते हैं, ग्रामीण आवास, पेयजल, ईंधन और चारा, सड़कें हो गई, पुलिया हो गई, ये आप सारे मामले कहाँ आपके आते हैं, स्थानीय शासन में आपके आ गए। फिर ग्रामीण विद्युतीकरण जो आपको घर घर में गाँव में बिजली मिल रही है, वो भी किसमें आपका आता है, स्थानीय शासन में। फिर अपारंपरिक ऊर्जा स्रोत, ठीक, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, गरीबी हटाओ कार्यक्रम जो आपका शिक्षा आपका है, तकनीकी प्रशिक्षण आपका हो गया, फिर आपका तो अनौपचारिक शिक्षा आपकी हो गई, पुस्तकालय मीन्स लाइब्रेरीज आपकी हो गई जो, ठीक, सांस्कृतिक क्रियाकलाप आपके हो गए, बाजार और मेले हो गए, स्वास्थ्य हो गया आपका, परिवार कल्याण हो गया आपका, महिला और बाल विकास हो गया।
फिर आपका था समाज कल्याण आपका हो गया, जैसे कि आपका दिव्यांग होते हैं और जो मानसिक रूप से तो आपके होते हैं ना थोड़े आ, मतलब कमज़ोर होते हैं वो आपके हो गए, ठीक। फिर आपका देखो दुर्बल वर्गों के लिए, इट मीन्स जो आपका एस सी कास्ट होती है, आपका एस टी कास्ट होती है, उनके कल्याण के लिए। फिर सार्वजनिक वितरण प्रणाली, इट मीन्स जो आपकी जो राशन की दुकान होती है ना वो उचित दर की दुकान, उसके लिए। फिर सामुदायिक अस्तित्व का अनुरक्षण। अब ध्यान देना, ये सभी वह उनतीस मामले हैं जो राज्य सूची से हटकर कहाँ आए आपके ग्यारहवीं अनुसूची में ऐड हुए हैं, ठीक। अब आज के लिए इतना ही, और हाँ ध्यान दीजिएगा कि वीडियो पूरी देखें, स्किप किए बिना देखें, और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दो।